दोस्तों दो तीन दिन के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर। और Realme X7 Max users के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है, बड़ी खुशखबरी है। लेकिन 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 यहाँ पर इस खुशखबरी को सुनते ही आप कूद मत जाइएगा कि क्या है। जी हाँ दोस्तों, खुशखबरी आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि एंड्रॉयड 12 की जो बीटा अपडेट है ना दोस्तों, वो रोल आउट की गई है। जी हाँ, एंड्रॉयड 12 की बीटा अपडेट रोल आउट नहीं की गई, बल्कि इसकी एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ की गई है, जिसको आपको फिलअप करना होगा। और उसमें अगर आप फिलअप करते हैं तो सबसे पहले आपको एंड्रॉयड 12 की अपडेट मिलेगी। लेकिन इस अपडेट को अप्लाई करने से पहले, इस अपडेट के लिए एप्लीकेशन को भरने से पहले बहुत ही ज़रूरी बातें हैं जो कि आपको जानना ज़रूरी है। नहीं तो एक बार अगर अपडेट कर लेते हैं तो फिर आपके पास कोई विकल्प नहीं बचेगा डाउनग्रेड करने के लिए, क्योंकि मुझे पता है कि आपके फ़ोन का बूट लोडर लॉक होगा। तो चलिए देख लेते हैं कि सबसे पहले अप्लाई कैसे करेंगे वो भी बताएंगे, और आपको अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं ये भी बताएंगे डिटेल्स में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं उन यूजर्स की जो सबसे पहले एंड्रॉयड 12 के अपडेट को लेना चाहते हैं। तो देखिए, एप्लीकेशन फॉर्म आज ही रोल आउट की गई है। हालांकि हो सकता है मैं ये वीडियो डिले डाल रहा हूँ, हो सकता है एप्लीकेशन फॉर्म जब तक आप ये वीडियो देख रहे हो आपको मिले ही ना, और ना मिलेगी तो भी बेहतर है, क्योंकि पहली बार जब बीटा अपडेट आती है और उसके बाद जो अपडेट दी जाती है यूजर्स को, उसमें लगभग थर्टी फाइव परसेंट तक बग मिलते हैं। और बग्स ऐसे वैसे माइनर बग्स नहीं, मेजर बग्स भी आपको मिल सकती है। और ऐसे में अगर आप अपडेट ना करें तो बेहतर होगा, क्योंकि अगर आपके पास कोई दूसरा फ़ोन नहीं है तो फिर आप इसे डे टू डे यूजेज में बियर नहीं कर पाओगे। क्योंकि देखिए, पहले बीटा अपडेट आती है, फिर एक बार और बीटा अपडेट आएगी, फिर ओपन बीटा आएगी, फिर ओपन बीटा एक बार और आएगी, तब जाके पाँचवीं बार में स्टेबल अपडेट आएगी। तो ये तो पहली बार ही दी गई है, अगली जो बीटा अपडेट होगी वो पंद्रह दिन बाद दी जाएगी, उसमें आप अप्लाई करेंगे तो बेहतर होगा। अभी चलिए बात कर लेते हैं कि हम अप्लाई कैसे कर सकते हैं। देखिए, आपको फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है, सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन में जाइएगा, ऊपर में राइट साइड में एक सेटिंग्स जैसी आइकॉन दिखाई देगी, उस पर आपको टैप करना है। उस पर टैप करेंगे तो आपको ट्रायल वर्जन दिखाई देगी। ट्रायल वर्जन पे जब आप टैप करेंगे तो आपके सामने realme ui 3 की जो यहाँ पे अर्ली एक्सेस अगर एप्लीकेशन फॉर्म होगी अवेलेबल तो वो शो होगी, उस पर आपको टैप करना है। फिर नया टैब खुलेगा जहाँ पर आपको पाँच सात सेकेंड वेट करना होगा। उसके बाद नीचे में अप्लाई नाउ वाली जो आइकन होगी वो हाईलाइट हो जाएगी। उसके बाद उस पर टैप करेंगे अप्लाई नाउ पे, तो फिर आपके सामने एक फॉर्म खुलेगा जिसमें आपको कोई भी मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी डाल देना है और उसके बाद टीएनसी को एक्सेप्ट करने के बाद सबमिट कर देना है। फिर आपका एप्लीकेशन जो है अंडर रिव्यू चला जाएगा। दो तीन दिन तक हो सकता है अंडर रिव्यू रहे, उसके बाद या तो आपके एप्लीकेशन को अप्रूव किया जाएगा या फिर रिजेक्ट किया जाएगा। चूंकि limited slot होते हैं और ज़्यादा एप्लीकेशन जाएगी तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर कैंसिल किया जाएगा। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर कैंसिल हो जाता है तो अगली बार बीटा अपडेट पंद्रह बीस दिन में आएगी तो फिर से आप अप्लाई कर पाएंगे।
और अगर आपके पास एक ही फ़ोन है तो आप अप्लाई ना करें, बेहतर होगा। और अभी जाके फ़ोन के सेटिंग्स में जो प्रोसेस मैंने बताया है वहाँ पर जाके चेक करिए, अगर बीटा अपडेट आपको मिल जाती है तो अप्लाई कर लीजिए, ना करेंगे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये थी एक important update Realme X7 Max users के लिए कि एंड्रॉयड 12 की जो अपडेट है बीटा वाली वो रोल आउट हो जाएगी दो दिनों में, क्योंकि एप्लीकेशन फॉर्म भरवाना शुरू कर दिया है यहाँ पर रियलमी ने। आप अप्लाई कर पाए या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नहीं कर पाए हैं कोई दिक्कत नहीं है। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, जैसे ही आएगी एप्लीकेशन आपको फिर से बताएंगे। तब तक दीजिए इजाज़त, thank you.